नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करेंगे एक बेहतरीन स्टॉक की। यदि आप एक मल्टीबैगर स्टॉक सर्च कर रहे हैं तो आपको ये स्टॉक ज़रूर देखना चाहिए। इसके हम जानेंगे 10 पॉजिटिव पॉइंट। उसके बाद आप सोच सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं खुद से भी कि ये स्टॉक आपको ख़रीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। ऑलरेडी इस स्टॉक पे जब इसकी कीमत छत्तीस रुपये थी 21 दिसंबर के आसपास, तब मैंने वीडियो बनाया था और ये उसके बाद आप देख सकते हैं लगभग 75 के आसपास ये शेयर जाकर आया है। तो अच्छे खासे रिटर्न बना के दिए। तो यदि आप एक अच्छा स्टॉक ढूंढ रहे हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। और कंपनी का नाम मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा, HB STOCKHOLDING limited. तो दोस्तों आइए बात करते हैं इस कंपनी के बारे में, इसके जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उनकी। और इससे पहले आपको बता दूं, यदि आप सर्च कर रहे हैं terms of share market, R O E, R O C, L T P, dividend, free cash flow, ये सब क्या होता है, एक्सचेंज क्या है, यदि आप नए हैं बिल्कुल, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, एक प्लेलिस्ट, उसमें आपको सारे वीडियो मिलेंगे। तो अब बात करते हैं इस स्टॉक की। सबसे पहले तो यहाँ पे इतना ज़बरदस्त रैली आपको शेयर में देखने को मिली पाँच छः दिन में कि यहाँ शेयर एएसएम लिस्ट में आ गया है स्टेज वन में। तो एएसएम लिस्ट में आने का जो इम्पैक्ट हुआ कि शेयर एक दिन में पाँच परसेंट से ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर सकता, पाँच परसेंट अप और पाँच परसेंट डाउन, यानी टोटल टेन परसेंट के आसपास शेयर एक दिन में यहाँ पे मूवमेंट कर सकता है। उसके अलावा आप देखोगे फेस वैल्यू कंपनी की दस रुपये है, ईपीएस सत्ताईस रुपये पचानवे पैसे। तो अब बात करें कंपनी के जो पॉजिटिव पॉइंट है, टोटल टेन पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला आप देख सकते हैं कंपनी की जो बुक वैल्यू है वो है नाइन्टी फोर पॉइंट फोर, मतलब कि शेयर अभी अपनी बुक वैल्यू से कम ट्रेड कर रहा है। दूसरा R O E, overall R O E company का काफ़ी शानदार है। फेस वैल्यू यहाँ पे दस रुपये है, लेकिन ईपीएस अगर आप देखोगे नंबर तीन पॉजिटिव पॉइंट ईपीएस ट्वेंटी एट का। नंबर चार प्रॉफिट ग्रोथ पिछले पाँच साल की और तीन साल की काफ़ी शानदार। नंबर पाँच पॉइंट सेल्स ग्रोथ पिछले पाँच साल की और ओवरऑल काफ़ी बेहतरीन। उसके बाद हम बात करें नंबर छः पॉइंट की, तो इंट्रिंसिक वैल्यू फाइव फोर्टीन, पाँच सौ से ऊपर की इंट्रिंसिक वैल्यू और शेयर ट्रेड कर रहा है सत्तर रुपये के आसपास, यानी बहुत ही कम प्राइस में शेयर यहाँ पे आपको मिल रहा है। नंबर सात बेहतरीन रिजर्व है कंपनी के पास और रिजर्व कंटिन्यू बढ़ रहा है और बोरिंग कुछ नहीं है यहाँ पे, लगभग डेप्ट फ्री ये कंपनी है। नंबर आठ स्टेबल यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग है, बिल्कुल स्टेबल है, कोई भी प्रमोटर्स ने यहाँ पे अपनी होल्डिंग बेची नहीं है। नंबर नौ यहाँ जो सी ए जी आर के लेवल पे आप देख सकते हैं sixty seven point six nine percent की रिटर्न दी है पिछले पाँच साल में। और अगर लास्ट देखें तो यहाँ पे प्रमोटर्स का कोई भी शेयर है वो प्लेज शेयर नहीं है, कोई भी शेयर यहाँ प्रमोटर्स ने गिरवी नहीं रख रखा है। इसके अलावा पॉजिटिव पॉइंट के अलावा अगर हम बात करें नेगेटिव पॉइंट क्या है, तो रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आप देखोगे पिछले तीन साल का माइनस एक परसेंट है, लेकिन लास्ट ईयर का ट्वेंटी एट परसेंट।
तो दोस्तों फाइनेंस सेक्टर की एक कंपनी है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ ये रजिस्टर्ड है। फेस वैल्यू दस रुपये है, आने वाले टाइम में स्प्लिट भी हो सकता है। शानदार प्रॉफिट, शानदार सेल्स, शानदार इंट्रिंसिक वैल्यू और यहाँ पे हम बात करें बेहतरीन ईपीएस, प्रमोटर होल्डिंग भी लाजवाब, कोई प्लेज शेयर नहीं है, फंडामेंटली शेयर सही है। ओवरऑल हम देखिए काफ़ी पॉजिटिविटी है कंपनी के अंदर और यदि क्यू थ्री के रिजल्ट भी कंपनी के शानदार आते हैं तो आपको इस स्टॉक में और ज़बरदस्त रैली देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आरओई के अलावा यहाँ पे काफ़ी कुछ पॉजिटिव है कंपनी के बारे में, तो आप इसके बारे में ज़रूर सोचें और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लें इस स्टॉक में कोई भी इन्वेस्ट करने से पहले या कोई भी होल्डिंग बनाने से पहले, एग्जिट करने से पहले और होल्ड करने से पहले। Thank you, keep supporting.